Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में गणित के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की बात करेंगे जो कि अनुपात से संबंधित हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, दो संख्याएं सात अनुपात ग्यारह के अनुपात में हैं, इनमें से प्रत्येक में सात जोड़ने पर इसका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, इनमें से छोटी संख्या कौन सी है? देखिए, हमारे पास जो दिया गया है वो सात अनुपात ग्यारह है और मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि अनुपात का मतलब बटा भी होता है, यानी कि आप सात अनुपात ग्यारह को सात बटे ग्यारह भी लिख सकते हैं, ठीक है, अनुपात को बटे में भी लिख सकते हैं। अब बोला इनमें से प्रत्येक में सात जोड़ने पर, प्रत्येक में मतलब इसमें भी सात जोड़ दो और इसमें भी सात जोड़ दो, प्रत्येक का मतलब क्या है, दोनों में जोड़ेंगे। जब जोड़ देंगे तो इसका अनुपात कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन। और मैंने आपको बताया कि अनुपात को आप बटे में भी लिख सकते हैं, यानी कि दो अनुपात तीन को आप दो बटे तीन लिख सकते हैं। अब क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी कि तीन का मल्टीप्लाई पहले सात से करो तो तीन सत्ते इक्कीस, कितना हो जाएगा इक्कीस, प्लस तीन का सात से करो तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है, बराबर ग्यारह दुने का बाईस और सात दुनी का चौदह। अब इसमें आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं कौन सी संख्या इस तरफ ले लूं, कौन सी संख्या इस तरफ ले लूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा ना। समझ में कैसे आएगा मैं आपको बता देता हूं। आपके पास अनुपात क्या था, सात अनुपात ग्यारह था, ठीक है, तो आप इसको सात ए मान लीजिए, इसको ग्यारह ए, तो सात बट्टे ग्यारह लिखा था मैंने, सात अनुपात ग्यारह को सात बट्टे ग्यारह लिखा था, मैं इसको सात ए मान लेता हूं, इसको ग्यारह ए मान लेता हूं, ठीक है। अब तीन का मल्टीप्लाई मैंने सात से किया था तो तीन सत्ते इक्कीस ए हो जाएगा, ठीक है ना, फिर तीन सत्ते इक्कीस, ग्यारह दुने का बाईस ए हो जाएगा, ये ग्यारह दुने का बाईस ए, फिर सात दुनी का चौदह। अब ए वाले टर्म एक तरफ कर लीजिए, ए वाले टर्म ये इक्कीस ए है, इस इक्कीस ए को इधर लेके जाऊंगा तो ये प्लस का है, इधर आके माइनस, तो बाईस में से इक्कीस माइनस हो जाएगा, केवल एक ए बचेगा, ठीक है, केवल एक ए। और इस चौदह को, चौदह को इधर लेके आऊंगा तो इस चौदह को इधर लेके आऊंगा, ये प्लस का इधर आके माइनस का, तो इक्कीस में से चौदह माइनस हो जाएगा, सात बचेगा, यानी कि ए की वैल्यू कितनी है, सात है, ए की वैल्यू सात। पूछा आपसे क्या है उस पर ध्यान दीजिए, आपसे पूछ रहा छोटी संख्या क्या है, यानी कि छोटी संख्या आपके पास सात है, ठीक है, ए का मान आपके पास सात है, तो सात का मान ए है। अब सात का मल्टीप्लाई सात से कर दीजिए, यानी कि छोटी संख्या से कर दीजिए, तो उनचास हो जाएगा आपका आंसर, सवाल खत्म। ए का मान कितना है, सात, अब ए की जगह सात रखोगे, मल्टीप्लाई सात से होगा तो उनचास ही तो हो जाएगा, सवाल खत्म हो गया। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याएं एक अनुपात तीन के अनुपात में है, दो संख्याएं, ये पहली संख्या हो गई, ये दूसरी संख्या हो गई, एक अनुपात तीन के अनुपात में है, इनका योगफल 240 है, योग है 240, तो अनुपात का भी योग कर लेंगे, अनुपात का योग चार हो जाएगा, चार छिंग चौबीस और एक जीरो साठ। अंतर पूछ रहा है कितना है, तो अनुपातों का अंतर कर दो, पहले दो आएगा, अनुपातों का अंतर कर दिया दो, अब साठ का मल्टीप्लाई अंतर से कर दो, एक सौ बीस आ जाएगा।
साठ दुने का एक सौ बीस, अंतर एक सौ बीस है। अगर आप अलग अलग निकालोगे, साठ का मल्टीप्लाई एक से करोगे साठ, साठ का मल्टीप्लाई तीन से करोगे एक सौ अस्सी, अब इनका अंतर करोगे तब भी एक सौ बीस ही निकल के आ जाएगा। इसलिए डायरेक्ट अनुपात में अंतर करके मल्टीप्लाई कर दो। समझ में आ गया ना? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी व्यक्ति की आय तथा व्यय ग्यारह अनुपात दस के अनुपात में है। आय और व्यय ग्यारह अनुपात दस के अनुपात में है। यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार रुपए की बचत करता है, कितनी कमी कर रहा है वो, कितनी की बचत कर रहा है? प्रति वर्ष वो नौ हजार रुपए की बचत कर रहा है, नौ हजार रुपए की बचत कर रहा है वो एक साल में, तो उसकी मासिक आय कितनी है? एक महीने की आय पूछ रहा है, क्या है? अब देखना सवाल में उसने क्या बोला, ये जो बचत है प्रतिवर्ष यानी कि एक साल की बचत है नौ हजार, ठीक है। एक महीने की निकालने के लिए आप क्या करोगे, बारह से डिवाइड करोगे, क्योंकि ये बारह महीने की बचत है, आपको निकालनी है एक महीने की, तो बारह से डिवाइड कर दो, ठीक है। बारह से आप डिवाइड करोगे, बारह पंजे साठ, बारह छिंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, छह बचेगा साठ, बारह पंजे साठ और एक ही जीरो यानी कि सात सौ पचास, यानी कि वो एक महीने में सात सौ पचास रुपए की बचत कर रहा है। एक महीने में कितने की बचत कर रहा है वो, सात सौ पचास रुपए की बचत कर रहा है, याद रखना, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा उसने, उसकी मासिक आय कितनी है। मासिक आय पूछ रहा भाई कितनी है, मासिक आय यानी कि आय का अनुपात हमारा कितना है, ग्यारह है, ग्यारह का मल्टीप्लाई कर दो सात सौ पचास से, ठीक है। ग्यारह का जीरो में करेंगे तो जीरो, ग्यारह पंजे पचपन का पांच, कैरी का पांच, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर में जोड़ूंगा पांच, बयासी। या ये हमारे पास क्या है, सात सौ पचास रुपए एक महीने की बचत है। एक महीने की आय कितनी हो जाएगी, आठ हजार दो सौ पचास। सवाल हो गया खत्म, आसानी से निकाल सकते हो आठ हजार दो सौ पचास, जो कि हमारे डी ऑप्शन में। अगर आपसे व्यय पूछ ले तो सात सौ पचास का मल्टीप्लाई इससे कर दो, कितना हो जाएगा, सात हजार पांच सौ हो जाएगा, सात हजार पांच सौ। ये आपके पास क्या हो जाएगा, खर्च हो जाएगा। क्लियर है ना सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, सात अनुपात ग्यारह के प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार प्राप्त होगा। देखो सात अनुपात ग्यारह है और मैंने आपको सिखाया है कि अनुपात को आप बटे में भी लिख सकते हैं, तो सात बटे ग्यारह लिख सकते हैं आप, ठीक है, सात बटे ग्यारह। उसने बोला है प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़ने से, हमें नहीं पता कौन सी संख्या जोड़नी है, नहीं पता ना तो हम एक्स जोड़ लेते हैं दोनों में, प्रत्येक पद में एक्स जोड़ लेते हैं जब नहीं पता तो। तो अनुपात कितना हो जाएगा, तीन अनुपात चार। अनुपात का मतलब बटा भी होता है। आप कर लो क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। चलिए चार का मल्टीप्लाई करूंगा मैं सात से, तो चार सत्ते अट्ठाईस, प्लस चार का एक्स में करूंगा तो चार एक्स बराबर ग्यारह त्रिक का तैतीस प्लस एक्स का तीन से करूंगा तो थ्री एक्स। अब देख लो एक्स वाले टर्म एक तरफ कर लो, ये थ्री एक्स है प्लस का, इधर आके माइनस का, तो चार एक्स में से थ्री एक्स घट जाएगा, केवल एक एक्स बचेगा। ये प्लस का अट्ठाईस इधर आके माइनस का, तो तैतीस में से अट्ठाईस माइनस कर देंगे पांच। एक्स की वैल्यू हमें पता लग गई पांच। हमसे बोला था कि किस संख्या को जोड़ने पर, किस संख्या को जोड़ने पर, पांच को जोड़ने पर अनुपात इतना होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में है तथा एलसीएम चौरासी है, तो इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी? देखिए दो संख्याओं की बात करिए उसने, दो संख्याएं जो है हमारी वो तीन अनुपात चार में है और एलसीएम है हमारे पास चौरासी। मैंने आपको बहुत बार सिखाया है कि जब आपको क्वेश्चन में योग रहे तो अनुपातों का योग करिए, अंतर रहे तो अनुपातों का अंतर, एलसीएम रहे तो अनुपातों का एलसीएम करो, तो तीन और चार का एलसीएम कितना हो जाएगा बारह। तो इस एलसीएम में अनुपात के एलसीएम से डिवाइड कर दो, बारह सत्ते चौरासी, सात बार में कटेगा। इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी? अनुपात में देखो बड़ी संख्या कौन सी है, चार, तो यही बड़ी हो जाएगी। तो सात का मल्टीप्लाई चार से कर दो, अट्ठाईस हो जाएगा। सवाल खत्म। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, दो प्राकृत संख्याएं तीन अनुपात पांच के अनुपात में है तथा इनका गुणनफल 2160 है, इनमें से छोटी संख्या क्या होगी? दो संख्याएं आपके पास, पहली संख्या दूसरी संख्या, इनका अनुपात है तीन अनुपात पांच। अगर मैं इसे थ्री ए मान लूं, इसको पांच ए मान लूं, तो इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। हो जाएगा क्या? नहीं हो जाएगा। आपके पास गुणनफल है 2160, गुणनफल का मतलब मल्टीप्लाई है। हमने क्या सिखाया, जब आपको प्रश्न में योग रहे तो अनुपातों का योग करिए, अंतर रहे तो अनुपातों का अंतर। पिछले क्वेश्चन में एलसीएम था तो हमने अनुपातों का भी एलसीएम लिया, अब गुणनफल है तो हम अनुपातों का भी गुणनफल लेंगे, ठीक है। तो तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है, गुणनफल करेंगे तीन पच्चे कितना हो जाएगा पंद्रह, और एक अमल पे ए से करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि पंद्रह ए स्क्वायर बराबर कितने के, इक्कीस सौ साठ की है, ठीक है। पंद्रह ए स्क्वायर बराबर इक्कीस सौ साठ के है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी कि पंद्रह से, से हम डिवाइड कर देंगे, पंद्रह एकम पंद्रह, छह बचेगा, छह में छह जोड़ देंगे छियासठ, पंद्रह चौके साठ, ठीक है, छियासठ में साठ छह बचेगा साठ, पंद्रह चौके साठ, एक सौ चौवालीस बार में ये कट गया। अब देखो ए बराबर एक सौ चौवालीस, ये जो स्क्वायर है यहां से हटेगा तो इसके ऊपर क्या लगा देगा, स्क्वायर रूट का साइन लगा देगा, ठीक है, स्क्वायर रूट का साइन। तो देखिए 144 का स्क्वायर रूट कितना होता है बारह, यानी कि ए की वैल्यू कितनी निकल के आ गई बारह। ए की वैल्यू आपको पता हो गई बारह है। तो छोटी संख्या पूछ रहा है क्या, छोटी संख्या अनुपात में तीन है, ए की वैल्यू हमें पता है बारह है, तो बारह कमल पे तीन से कर दो छत्तीस हो जाएगा। सवाल खत्म। पहला ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, यदि एक हजार को ए तथा बी में तीन अनुपात दो के अनुपात में विभक्त करें तो ए को प्राप्त होंगे।
ए अनुपात बी में विभक्त करना है। ए अनुपात बी की वैल्यू आपको दे रखी है तीन अनुपात दो, ए और बी की वैल्यू तीन अनुपात दो, योग है एक हजार रुपए का। जब योग है तो हम अनुपातों का भी योग करेंगे, अनुपात का योग हो जाएगा पांच, तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर दो, पांच दूने का दस और दो जीरो यानी कि दो सौ। पूछ रहा है ए को प्राप्त होंगे, ए का रेशियो तीन है, दो सौ का मल्टीप्लाई तीन से कर दो छह सौ, ए को कितना प्राप्त होगा भाई छह सौ रुपया। सी ऑप्शन सही जवाब। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है ए बी तथा सी में एक हजार पचास को इस प्रकार विभक्त किया गया है कि ए का भाग, सुनो, ए का, का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, ए का भाग बी तथा सी यानी कि बी प्लस सी के, के का मतलब मल्टीप्लाई, संयुक्त भाग का, का का मतलब मल्टीप्लाई, ठीक है, दो बट्टे पांच है, कितना है दो बट्टे पांच, दो बट्टे पांच है, तो ए को मिलेंगे, तो ए को क्या मिलेगा उसने ये बोला है, ए को क्या मिलेगा उसने ये बोला है। अच्छा सवाल है, देखिएगा सवाल में इंटरेस्ट आ गया है। ए का, का का मतलब मल्टीप्लाई, बी तथा सी, बी प्लस सी हो गया, का का मतलब मल्टीप्लाई दो बट्टे पांच है, तो ए को मिलेंगे। ए बी तथा सी में एक हजार पचास को बांटना है, ए बी तथा सी में हमें एक हजार पचास को बांटना है, एक हजार पचास यानी कि तीनों का योग है, ठीक है, इतना तो क्लियर हो गया ना। तो यहां पे मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, एक हजार पचास को हमें बांटना है, एक मिनट रुकिए, एक हजार पचास को हमें बांटना है, तो यहां पहले मैं वैल्यू को पुट कर लूंगा, रुको, ए की वैल्यू हो जाएगी देखिए दो, ए की वैल्यू हो जाएगी दो और बी और सी की वैल्यू हो जाएगी पांच। आपको पता है जो पहले वाली वैल्यू होती है वो पहले वाली संख्या के ऊपर वाली, और जो नीचे वाली वैल्यू होती है वो बाद वाली संख्या की, ये बात आपको मालूम है, ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई, सवाल ही समझो खत्म हो जाएगा जब ये वैल्यू क्लियर होगी तो, ठीक है। अब आसानी से समझिएगा, यहां पे हमारे पास दो है, ठीक है, ये पांच है, अब यहां पे मेरे पास योग है एक हजार पचास, योग कितना है एक हजार पचास है, और ए का मान मेरा दो है, बी प्लस सी का मान मेरे पास पांच है, ठीक है। अब समझोगे, समझना प्रश्न को, A B C, A B C तीन व्यक्ति थे, ए बी सी तीन व्यक्ति थे, तीनों का कितना है मेरे पास एक हजार पचास, और मैं तीनों को जोड़ूंगा तो मेरे पास कितना हो जाएगा सात, यानी कि पांच और दो कितना हो जाएगा मेरे पास सात हो जाएगा, यानी कि सात हो गया ना, सात बराबर कितना एक हजार पचास, तो एक बराबर कितना सात से डिवाइड कर दो, सात एकम सात, तीन बचे का पैंतीस, सात पंजे पैंतीस, एक जीरो, यानी कि सात की वैल्यू एक हजार पचास थी तो एक की वैल्यू एक सौ पचास, एक की वैल्यू एक सौ पचास हो गई। तो यहां जो गुना करेंगे हम एक सौ पचास से करेंगे, तो दो का गुना तीन एक सौ पचास से किया तो ये कितना हो गया तीन सौ हो गया, दो का गुना एक सौ पचास से किया तो ये कितना हो गया तीन सौ हो गया, और दो का गुना हमने एक सौ पचास से किया है क्योंकि हमसे ए का मान पूछा है कि ए को मिलेंगे और ए का रेशियो दो था, ए का रेशियो दो था ना, तो दो का मल्टीप्लाई मैंने एक सौ पचास से कर दिया, क्लियर है ना? अगर मुझसे बी और सी का पूछा जाता तो बी और सी का पांच है, पांच पांच का मल्टीप्लाई मैं कर देता। क्लियर है ना सभी को? तीन सौ मेरे प्रश्न का सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, ए बी सी तथा डी को तीन चार नौ दस के अनुपात में विभक्त किया जाता है। यदि सी का भाग बी से अधिक हो तो ए तथा डी की कुल राशि कितनी है? भाई ये प्रश्न आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं। इस प्रश्न को आप अभी के अभी करके कमेंट कर दीजिए। आपके समझ में पूरा वीडियो अगर आ चुका है तो आप आसानी से कर दोगे। ठीक है, कमेंट में मैं आपके आंसर का इंतजार करूंगा। अभी के अभी कमेंट कर दो अपना अपना आंसर। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।